Hello guys, welcome back to YouTube channel electrical stuff for you. दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है कि हम अलग अलग कलर की वायर्स का घरों में जो इलेक्ट्रिकल फिटिंग की जाती है उसका यूज़ क्यों करते हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा, फिर चाहे वो घरों में फिटिंग की जाए, जहाँ पर भी हम इलेक्ट्रिकल की वायर्स का यूज़ करते हैं वहाँ पर हम अलग अलग कलर की तारों का यूज़ करते हैं। मतलब जहाँ फिर लाल रंग की तार होगी या नीले रंग की तार होगी, ऐसे ही ब्लू ब्लैक अलग अलग कलर की तारे का यूज़ किया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात आती है कि हम अलग-अलग रंग की तारों का यूज़ ही क्यों करते हैं। जैसे कि आपने बिजली की तारें देखी होंगी कि लाल रंग की तारें होती हैं, ब्लैक रंग की तारें होती हैं, ऐसे ही ग्रीन और अलग-अलग डिफरेंट कलर्स की तार होती है। तो कोई भी इंसान है वो कंफ्यूज हो जाएगा कि इतनी तारों का, अलग-अलग रंग की तारों का क्या मतलब है, क्यों ना हम एक ही रंग की तार यूज़ करें। तो दोस्तों, इसका रीज़न आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर एक कंट्रोल पैनल है, यहाँ पर रेड, येलो, ब्लू और ब्लैक कलर की तारों का यूज़ किया जा रहा है। तो दोस्तों, अगर हम यहाँ पर सिर्फ एक कलर की तार का यूज़ करेंगे तो हमें यहाँ पर पता ही नहीं लग पाएगा कि कौन सी तार में फेस है और कौन सी तार में neutral है, और ऐसे ही कौन सी तार सिंगल phase सप्लाई हमें दे रही है और कौन सी केबल से हमें थ्री phase सप्लाई मिल रही है। तो दोस्तों, इसलिए हम colour coding का यूज़ करते हैं, जिससे हमें ईजिली पता लग जाता है कि कहाँ पर हमें पावर सप्लाई, मतलब कहाँ पर हमें सिंगल phase सप्लाई मिल रही है और कहाँ पर हमें थ्री phase सप्लाई मिल रही है, और ऐसे ही कौन सी तार में हमें फेस मिल रहा है और कौन सी तार में neutral मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि हमें कौन सी तार का क्या मतलब है कि रेड, येलो, ब्लू, ब्लैक तार में से फेस जाता है या neutral जाता है। हम बारी बारी स्टेप बाय स्टेप अब इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले अब हम सिंगल phase सप्लाई की बात करेंगे। सिंगल phase सप्लाई में हम तीन तारों का यूज़ करते हैं, जिसमें एक ग्राउंड वायर होती है, एक फेस की वायर होती है और एक हमारे पास neutral की वायर होती है। जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर phase, neutral और ग्राउंड की वायरें हैं। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों जो सिंगल phase सप्लाई है ये नॉर्मली हम घरों में यूज़ करते हैं, क्योंकि घरों के हर इक्विपमेंट जैसे कि लाइट्स हो गए, फिर कूलर हो गया, पंखा हो गया, ऐसे ही कोई भी इक्विपमेंट हो, फिर चाहे वो बल्ब ही हो, घर में यूज़ होने वाला कोई भी इक्विपमेंट सिंगल phase सप्लाई से चल जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब होता क्या है, जो सिंगल phase सप्लाई में जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन तारों का यूज़ किया जाता है, तो पहले इंडियन कलर कोड के अकॉर्डिंग जो पहले हमारा था, हम फेस के लिए रेड तार का यूज़ करते थे, neutral के लिए हम ब्लैक तार का यूज़ करते थे और ऐसे ही ग्राउंड और अर्थ के लिए हम ग्रीन तार का यूज़ करते थे। बट दोस्तों, अब हमारे जो इंडियन कलर कोड है ये हमारा थोड़ा सा चेंज हो गया है, क्योंकि सिंगल phase सप्लाई में ये थोड़ा सा चेंज हो गया। अब हम फेस की जगह ब्राउन तार का यूज़ करते हैं और ऐसे ही neutral की जगह हम ब्लैक की जगह ब्लू तार का यूज़ करते हैं। बट जो हमारा ग्राउंड या अर्थ है उसमें हम ग्रीन तार का यूज़ ही करते हैं। अब दोस्तों, ये हमने चेंज क्यों की, इसका रीज़न मैं आपको एंड में बताऊंगा।
तो दोस्तों अब हम थ्री phase सप्लाई की बात करेंगे। तो दोस्तों थ्री phase सप्लाई में टोटल हम पांच तारे लगाते हैं, जिसमें से जो हमारे पास तीन तारें होती हैं वो उसका हम यूज़ फेस के लिए लगाया जाता है। ऐसे ही एक तार neutral के लिए लगाई जाती है और एक तार हम अर्थ के लिए लगाई जाती है।
दोस्तों नॉर्मली जो हमारे पास थ्री phase सप्लाई होती है ये हम इंडस्ट्रीज में ही यूज़ करते हैं, क्योंकि इंडस्ट्रीज में लार्ज मोटर्स होती हैं जो कि थ्री phase सप्लाई के बिना चल ही नहीं सकती। हमें उन मोटर्स को चलाने के लिए थ्री phase सप्लाई मतलब तीन phase देने पड़ते हैं, तो वहां पर हम थ्री phase सप्लाई का यूज़ करते हैं।
तो दोस्तों अब हमें पता है कि थ्री phase सप्लाई में हम टोटल पांच तारों का यूज़ करते हैं। तो पांच तारों में से जो तीन तारें होती हैं वो phase की होती हैं। तो जो phase होता है मतलब लाइन होती है L one, L two, L three, उसके लिए हम रेड, येलो और ब्लू तार का कलर की तार का यूज़ करते हैं। आप देख भी सकते हो इस डायग्राम में L one, L two, L three में रेड, येलो और ब्लू तार का यूज़ किया है। और ऐसे ही neutral के लिए हम एक तार का यूज़ करते हैं तो उसके लिए हम ब्लैक रंग की तार का यूज़ करते हैं। और ऐसे ही earth की तार के लिए हम हरे रंग की या फिर पार्शियल हरा और पार्शियल येलो रंग की तार का यूज़ करते हैं। तो इस प्रकार से थ्री phase सप्लाई में हम इन colour coding की वायर्स का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों अब आपको ये डायग्राम में दोनों सप्लाई क्या पता लग जाएगा, जिसमें सिंगल phase सप्लाई भी बताई है और थ्री phase सप्लाई भी बताई है। अब आप देख सकते हो कि सिंगल phase सप्लाई में हम phase के लिए ब्राउन कलर की वायर का यूज़ करते हैं और neutral के लिए ब्लू कलर की तार का यूज़ करते हैं। और ऐसे ही ग्राउंड के लिए मतलब earth के लिए हम हरे रंग की तार का यूज़ करते हैं। और थ्री phase में हम फेसेस के लिए रेड, येलो, ब्लू, neutral के लिए ब्लैक और earth के लिए हम ग्राउंड की तार का, earth के लिए सॉरी हम हरी तार का यूज़ करते हैं। अब दोस्तों बात ये आती है कि हम Indian colour code single phase में चेंज क्यों किया, मतलब हम पहले phase के लिए रेड तार का यूज़ करते थे, उसकी जगह हमने ब्राउन तार का यूज़ करना क्यों शुरू किया। तो उसका मुख्य कारण ये है कि जो हमारा, मान लीजिए हम किसी पैनल में सिंगल phase सप्लाई और थ्री phase सप्लाई दोनों का यूज़ करते हैं, तो उस जगह में क्या होगा कि क्योंकि हमारे जो थ्री phase सप्लाई है वहाँ पर हम phase के लिए रेड वायर का यूज़ करते हैं, और अगर हम सिंगल phase सप्लाई में भी phase के लिए रेड वायर का यूज़ करेंगे तो हम खुद ही कंफ्यूज हो जाएंगे, हमें पता नहीं चलेगा कि ये सिंगल phase सप्लाई के phase है या फिर थ्री phase सप्लाई का phase है। इसलिए हमने इसको चेंज करके मतलब इंडियन कलर कोड में चेंजेस लाकर हमने सिंगल phase सप्लाई में जो हमारा phase है उसको हमने ब्राउन कलर की तार से शो किया है। और ऐसे ही जो neutral है वो भी थ्री phase सप्लाई में भी ब्लैक कलर का था और सिंगल phase सप्लाई में भी ब्लैक कलर का था पहले, तो फिर से हम कंफ्यूज हो सकते थे। तो इसलिए हमने सिंगल phase सप्लाई में जो हम neutral है उसे ब्लैक कलर से चेंज करके हमने ब्लू कलर में कन्वर्ट कर दिया है। तो अब हम चाहे किसी भी पैनल में सिंगल phase सप्लाई भी यूज़ हो रही हो और थ्री phase सप्लाई भी यूज़ हो रही हो, तो हम ईजिली वहाँ से जज कर सकते हैं कि ये सिंगल phase सप्लाई है या फिर थ्री phase सप्लाई है, क्योंकि जो सिंगल phase सप्लाई का अब हमारे पास phase है वो ब्राउन कलर से शो होता है, जबकि जो थ्री phase सप्लाई के फेसेस है वो रेड, येलो, ब्लू से शो होते हैं। ठीक है जी। और ऐसे ही जो सिंगल phase सप्लाई का neutral है वो ब्लू रंग की तार से शो होता है, बट जो थ्री phase सप्लाई है उसमें जो neutral है वो हमारा ब्लैक कलर की तार से शो होता है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को subscribe जरूर कर लें। Thank you guys.